हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे YouTube channel cooking and home decor में स्वागत है। आप सब कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। आज फिर से आपके साथ बहुत यूजफूल टिप्स शेयर करूँगी। उम्मीद है कि ये टिप्स भी आप सबको काफ़ी पसंद आएंगे। सबसे पहला टिप्स है बर्तन धोने के साबुन को लेकर। ये हम देखिए अपनी रसोई में काफ़ी यूज़ करते हैं, तो ये पानी के बीच में रहने की वजह से बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। मैं आपके साथ एक टिप्स शेयर करूंगी, अगर हम उस टिप्स के साथ यूज़ करते हैं तो ये काफ़ी टाइम हमारा साबुन ख़राब नहीं होता। देखिए, जब हम ये साबुन को ओपन करते हैं तो इसको ऐसे बीच में से हम निकाल लेते हैं और बर्तन धोने के लिए इस साबुन को रख लेते हैं और जो इसका ऊपर का कवर है उसको हम फेंक देते हैं। जहाँ पर देखिए उस कवर को भी फेंकना नहीं है। हम जब भी साबुन निकालें तो ऐसे ऊपर से देखिए इसका जो प्लास्टिक का कवर था उसको ऐसे कट करके निकालें, तो इसका भी बहुत अच्छी तरह से हम इस कवर का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जब प्लास्टिक है तो इसके बीच में जो पानी बिल्कुल नहीं जाता। तो इसलिए यहाँ से देखिए मैंने आधा कट कर लिया और आधा जो है प्लास्टिक का कवर ऐसे ही जहाँ पर देखिए साबुन के नीचे रहने दिया। ऐसे देखिए बैक वाली साइड पर ऐसे ही कवर रहने दिया। अब इसके ऊपर मैं एक रबर लगा दूंगी। रबर लगाने से ये कवर नीचे से देखिए जहाँ टाइट हो जाता है। तो ऐसे अगर हम साबुन रखेंगे तो नीचे से जो गिल्ला बिल्कुल हमारा साबुन नहीं होगा और फिर गिल्ला ना होने की वजह से ये जल्दी ख़त्म भी नहीं होगा। तो ये साबुन है हमारा काफ़ी टाइम तक यूज़ होगा, तो इससे हमारे पैसे की बचत होगी, क्योंकि साबुन हमारा जल्दी नहीं ख़त्म होगा। तो ऐसे देखिए जब भी होगा तो हम ऐसे ऊपर से अपने स्क्रबर को यूज़ करके बर्तन धो सकते हैं और नीचे हमारा प्लास्टिक का कवर ऐसे पैक रहेगा। जहाँ पर देखिए मैंने पानी के बीच में भी आपको साबुन रख कर दिखाया, क्योंकि नीचे से अब बिल्कुल भी गिल्ला नहीं होगा और नीचे से बिल्कुल भी गलेगा नहीं और हमारा साबुन है जो बिल्कुल वेस्टेज नहीं होगा। तो हम ये टिप्स फॉलो कर सकते हैं और पैसे की बचत कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप्स है ऐसी देखिए जो जाली है हमारे घर पर आती है, इसमें फ्रूट आते हैं, वेजिटेबल्स आती हैं और भी सामान पैक होकर आता है। तो क्या करते हैं हम इस जाली को फेंक देते हैं, बट ये भी कभी-कभी काफ़ी जूस आती हैं। तो इसका ही मैं जूस आपके साथ बहुत अच्छा जूस शेयर करती हूँ। जहाँ पर देखिए मैंने लिया है धनिया।
धनिया है, पालक है, मेथी है तो आप, आप ये टिप्स यूज़ कर सकते हैं। जहाँ पर देखिए मेरे पास था धनिया, ऐसे धनिया को कट कर दिया और बीच में से जो भी ख़राब इसमें होगा वो मैं निकाल अभी देती हूँ। और इसके बाद मैं इसको इस जाली में डाल दूँगी। और ऐसे ही छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं जो कि बहुत काम आते हैं, जिनसे क्या हम अपना टाइम काफ़ी बचा सकते हैं और अपने पैसे की भी काफ़ी बचत कर सकते हैं। ये टिप्स हम वेजिटेबल जो ग्रीन है, पत्ते वाली सब्जियाँ, उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। मेथी, पालक, धनिया, ऐसे जो छोटे छोटे पत्तेदार सब्जी होती हैं उन पर ये टिप्स फॉलो कर सकते हैं। जहाँ पर देखिए मैंने क्लीन कर लिया था धनिया। अगर हम देखिए ऐसे पत्तेदार जो वेजिटेबल्स हैं उनको डायरेक्ट पानी में वॉश करते हैं तो एक तो उनके पत्ते पत्ते काफ़ी पानी के बीच में चले जाते हैं और वो वेस्टेज हो जाते हैं, क्योंकि हम इनको तीन चार पानी में वॉश करते हैं तो ऐसे उनको इकट्ठा करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है पत्तों को। तो हम ऐसी जाली में देखिए, ऐसी जाली में डालकर अगर इनको वॉश कर लेते हैं तो ये अच्छे से देखिए वॉश भी हो जाती हैं और हमारी बिल्कुल भी जो बीच में पानी के बीच में रह जाते हैं पत्ते वो बिल्कुल नहीं जाएंगे। जहाँ पर देखिए मैंने वॉश करके भी आपको दिखाया। और हम इस जाली को हैंग भी कर सकते हैं और जो इसके बीच में पानी होगा वो बहुत अपने आप ही निकल जाएगा। तो ऐसे इसके बीच का जो पानी है वो भी निकल जाएगा। ये टिप्स बहुत यूजफूल टिप्स है, तो इससे हमारा काफ़ी टाइम बच जाता है। और नेक्स्ट टिप्स है वेजिटेबल्स को लेकर। आजकल जैसे गर्मियां हैं तो गर्मियों में जब भी हम फ्रूट, वेजिटेबल्स, फ्रूट लेकर आते हैं तो उसको फ्रिज में रखना पड़ता है, क्योंकि बाहर तो बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है गर्मी की वजह से। तो हम जब भी लेकर आएँ, जो इनकी डंडियाँ होती हैं ऐसे देखिए जैसे गोभी के डंठल हैं, इनको आप निकाल दें। ये निकालने से क्या होगा कि एक तो हमारे फ्रिज में जगह कभी-कभी कम हो जाती है ऐसे रखने के लिए, तो इससे हमारी थोड़ी जगह में भी आ जाएंगी, क्योंकि इनकी जो वेस्टेज है वो खत निकल जाएगी, तो फ्रिज में जगह बन जाएगी और हमारी वेजिटेबल क्लीन भी हो जाएंगी। जो इनका ख़राब पार्ट होगा वो निकल जाता है। तो हमें सबसे पहले ऐसे ही करना चाहिए। इनके डंडियां हैं, डंठल हैं, उनको आप अलग कर दीजिए, इससे हमारी फ्रिज में ज़्यादा सब्जी आ जाएगी। अगर आपके पास टाइम हो तो मैं एक गोभी का ही आपके साथ और टिप्स शेयर करती हूँ।
गोभी का ऐसे जैसे फ्लावर है तो इसका क्या करें, डंठल को अलग कर दीजिए और इनके पीस कर लें। ऐसे पीस करके हम एयर टाइट डिब्बे में भर कर रख दें तो ये काफ़ी टाइम तक ख़राब नहीं गोभी हमारी होगी। तो हम इसका लंबे समय तक भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने गोभी के फ्लावर के पीस कर दिए हैं। तो अब एक मेरे पास ऐसे प्लास्टिक का डिब्बा है, वो एयर टाइट है, तो मैं क्या करूँगी, इसको एयर टाइट बॉक्स में बंद करके रख दूँगी। तो ये काफ़ी टाइम तक मेरी गोभी ख़राब नहीं होगी। जहाँ पर देखिए ये भी बॉक्स हमारे पास घर में काफ़ी आते हैं तो हम इनका यूज़ कर सकते हैं। ये एक स्वीडिश का ही बॉक्स था, तो उसके में ही मैंने जहाँ पर देखिए इस फ्लावर को डाल दिया। ये बॉक्स एयर टाइट होते हैं तो हम इसमें डालकर यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे हम डालकर रख लें तो हमारी वेजिटेबल ख़राब नहीं होगी। अगर आपके पास ऐसे पीस करने का टाइम ना हो तो आप गोभी के डंठल को अलग करके एक पॉलीथीन में ऐसे बंद करके रख दें, तो इससे भी हमारी गोभी ख़राब नहीं होगी। क्योंकि ऐसे देखिए ये वेस्टेज कितना हमारा निकल गया, ये हमारी फ्रिज में काफ़ी जगह ले लेता। तो हम ऐसे ही वेजिटेबल्स को जब भी आए क्लीन करके रख लें। एक तो ऐसे देखिए वेजिटेबल हमारी क्लीन हो जाती है, इसमें जो भी ख़राब होगा वो हम निकाल देते हैं। तो फ्रिज दूसरा जो है कि फ्रिज में ज़्यादा सब्जियां ऐसे हम रख सकते हैं। और तीसरा ये है कि जब हमने बनानी हो तो हम जल्दी से निकाल कर वॉश करके बना सकते हैं। और नेक्स्ट टिप्स है, ऐसे देखिए पॉलीथीन है जो हमारे घर पर आते हैं, तो ऐसे इन इस पॉलीथीन के दो मेरे पास हैंडल दोनों साइड हैं। तो यहाँ पर देखिए ऐसे छोटा सा एक पीस मैंने कट कर दिया, जहाँ से सेंटर में कट कर दिया। तो ये बहुत सिंपल सा टिप्स है। इसमें अब डाल दूँगी ये कपड़े टांगने वाला हैंगर, तो हम इसको कहीं पर अपने किचन में हैंग कर सकते हैं। तो ऐसे हैंग करके जहाँ पर देखिए ऊपर वाली साइड मैंने जो कपड़े के ऊपर ही हम क्लिप लगाते हैं वो ही मैंने दो जहाँ पर लगा दिए। अब ये हैंगर हम अपने रसोई में हैंग कर सकते हैं। इसमें हम अपनी वेजिटेबल जैसे आलू प्याज होते हैं उनको इसके बीच में डालकर रख लें। तो इससे ये क्या होगा कि इसमें हवा भी जाती है और ये जल्दी वेजिटेबल हमारी ख़राब नहीं होती। और ये है कि ये हैंग भी एक साइड पर हैंग हम कर सकते हैं। अगर हम बड़े बड़ी बास्केट में रखते हैं तो वो काफ़ी जगह ले लेते हैं। तो ऐसे ही हम इसको जहाँ पर हैंग एक साइड कर सकते हैं। तो ऐसे ये वेजिटेबल ख़राब भी नहीं होगी और हमें जब ज़रूरत हो हम इजी से निकाल भी सकते हैं।
तो नेक्स्ट टिप्स है पनीर को लेकर। जब भी हमारे पास ज़्यादा पनीर होता है तो हम इसको फ्रिज में ऐसे रख देते हैं। कभी कभी क्या होता है, पनीर ख़राब हो जाता है। मैं उसका ही आपके साथ टिप्स शेयर करूँगी। तो ऐसे देखिए, जहाँ मेरे पास पनीर है, इसके मैंने पीस कर दिए। अब इसको एल्युमिनियम फॉयल पेपर में मैं रैप कर दूँगी। तो एल्युमिनियम फॉयल पेपर में हमने अच्छे से रैप करना है। जहाँ पर दे एल्युमिनियम फॉयल पेपर लिया, इसमें ऐसे रख कर हम अच्छे से रैप कर दें। उसके बाद रैप करने के बाद इसको हम फ्रिज में रख दें। जितने भी हमें पनीर की ज़रूरत हो, हम ऐसे पीस के हिसाब से इसमें से निकाल सकते हैं और बाकी को फिर ऐसे ही रैप करके रख दें। तो ये पनीर काफ़ी लंबे टाइम तक ख़राब नहीं होता। अगर आपको मेरे टिप्स अच्छे लगे हो, लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं, प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। तो जिन्होंने मुझे सब्सक्राइबर करके रखा है, उनका मैं दिल से धन्यवाद करती हूँ। ऐसे ही हम छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स होते हैं जिनको फॉलो करके अपने घर के लिए काफ़ी पैसे की बचत कर सकते हैं, अपने सामान को सेफ रख सकते हैं, ख़राब होने से बचा सकते हैं। तो ऐसे ही हम टिप्स फॉलो करें।